गर्मी के इस मौसम में फूलों वाले पौधों की कमी हो जाती है। हमें ऐसे पौधे लगा लेने चाहिए जिनके पत्ते ही इतने खूबसूरत हों कि वो फूलों की कमी महसूस ना होने दें। आज की इस वीडियो के माध्यम से मैं आपको Lipstic Aglaonema plant के बारे में पूरी जानकारी दूंगा। ये जो पौधा आप देख रहे हैं इसका नाम है Lipstic Aglaonema. Aglaonema plant की ये एक वैरायटी है। इसकी चार पांच वैरायटीज और आती हैं, मगर ये वैरायटी उन सभी वैरायटीज में से सुंदर है। इसके पत्ते डार्क ग्रीन कलर के किनारों से लिपस्टिक जैसे लाल रंग के होते हैं, इसीलिए इस प्लांट को लिपस्टिक एग्लोनिमा के नाम से जाना जाता है। नर्सरी में इस प्लांट का प्राइस डेढ़ सौ से शुरू होकर ढाई सौ तीन सौ रुपये तक होता है। ये एक ऐसा पौधा होता है जिसको नमी पसंद होती है, मगर जब अधिक सर्दी होती है तो ये पौधा डोरमेंसी में चला जाता है। अक्टूबर नवंबर तक तो इस पौधे की ग्रोथ होती रहती है, उसके बाद ये पौधा डोरमेंसी में चला जाता है और अपनी ग्रोथ रोक लेता है। अब नवंबर से लेकर जनवरी फरवरी तक इस पौधे को बचाना बहुत ही मुश्किल हो जाता है। मैंने इस पौधे को बड़ी मुश्किल से बचाया है। जनवरी फरवरी में इसके पत्ते गल कर नीचे गिरने लगे थे और ये पौधा सूखने लगा था, मगर बहुत अधिक देखभाल करने के बाद ये पौधा बच पाया है। आज की इस वीडियो के माध्यम से मैं आपको ये सभी इम्पोर्टेंट टिप्स बताऊंगा ताकि आप भी अपने इस पौधे की अच्छी देखभाल कर सके और जनवरी फरवरी के मौसम में इस पौधे को मरने से बचा पाएँ। इस पौधे के लिए पानी की बात की जाए तो इसको कम पानी पसंद होता है। इस पौधे में कभी भी ओवर वाटरिंग ना करें क्योंकि इसकी स्टेम बहुत ही नाजुक होती है। ओवर वाटरिंग से इसकी स्टेम गल जाती है। जब हम बार बार इसके पत्तों पर पानी का छिड़काव करते रहते हैं तो भी इसके पत्ते गलने लगते हैं। इस पौधे की सोइल तैयार करते समय हमें इसकी मिट्टी में रिवर सैंड की मात्रा अधिक मिलानी है या हम इसमें राइस हस्क मिला सकते हैं। हमें इसकी ऐसी मिट्टी तैयार करनी है ताकि एक्स्ट्रा पानी जितना भी इसमें डालें वो आसानी से ड्रेन आउट हो जाए। इस पौधे को ओवर वाटरिंग बिल्कुल भी पसंद नहीं होती है। हमें इस पौधे में इस प्रकार वाटरिंग करनी है कि इसकी नमी भी बनी रहे और इसमें एक्स्ट्रा पानी भी ना ठहर पाए। इस पौधे के आसपास नमी बनाए रखने के लिए इसके पत्तों पर पानी का छिड़काव ना करें। आप गीले कपड़े से इसके पत्तों को साफ कर दीजिए। इसके पुराने मैच्योर प्लांट के साइड से नए नए बेबी प्लांट्स निकलना शुरू हो जाते हैं। इस प्रकार आप एक प्लांट से कई प्लांट बना सकते हैं। इसके पत्तों का डार्क कलर वेरिएशन बनाए रखने के लिए हमें इसकी लोकेशन का ध्यान रखना पड़ता है। इस पौधे को ऐसी लोकेशन में रखिए जहाँ पे डायरेक्ट सनलाइट ना आती हो, केवल फिल्टर्ड इनडायरेक्ट सनलाइट इस पौधे पर गिरनी चाहिए।
ये एक इंडोर डेकोरेटिव प्लांट होता है, इसलिए आप इस पौधे को हमेशा इंडोर ही रखिए, चाहे कैसा भी मौसम हो, हर मौसम में इस पौधे को इंडोर रखा जाता है। जब हल्की हल्की बारिश हो रही हो तो इस प्लांट को थोड़ी देर के लिए बारिश में रख दें, जिससे इस पौधे की अच्छी ग्रोथ होनी शुरू हो जाएगी। इस पौधे के लिए जितनी हल्की वेल ड्रेन्ड सॉइल तैयार करेंगे उतनी ही इस पौधे की फास्ट ग्रोथ होगी और जल्दी ही इसके साइड से बेबी प्लांट्स निकलने शुरू हो जाएंगे। इन पौधों की अच्छी ग्रोथ के लिए एक उपजाऊ मिट्टी बना लीजिए। इसके लिए आप सिंपल गार्डन सॉइल में रिवर सैंड के साथ साथ काउडंग कंपोस्ट मिक्स कर लें। काउडंग कंपोस्ट में नाइट्रोजन की मात्रा अधिक होती है। नाइट्रोजन पौधे की ओवरऑल ग्रोथ के लिए सहायक होता है और पत्तों की नई नई ग्रोथ के लिए नाइट्रोजन की मात्रा का अधिक होना ज़रूरी है। इन पौधों की अधिक हाइट नहीं बढ़ती है, ये अधिक से अधिक एक फीट की हाइट गेन करते हैं और इनके लिए हमें छोटे साइज़ के गमलों का ही सिलेक्शन करना चाहिए। हमें इनके गमलों का साइज़ मैक्सिमम आठ इंच तक रखना चाहिए। इससे बड़े साइज़ के गमले में इन पौधों को ना लगाएं। इस प्रकार आप अपने Aglaonema plants की केयर करें। यदि आपको इस चैनल की वीडियोज़ अच्छी लगती हैं तो चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। वीडियो में लास्ट तक बने रहने के लिए आप सभी दोस्तों का बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you.